जय हिंद साथियों, आज मैथ का सेट टू करेंगे। सेट वन में मैंने कराया है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, जिसमें एक घंटे का लगभग वीडियो था, सारा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन मैंने कराया था। आइए सेट टू में करते हैं। प्रैक्टिस सेट है, यहाँ पे लिया गया है कुछ क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है प्रॉफिट एंड लॉस का। एक दुकानदार एक वस्तु का अंकित मूल्य चार हज़ार रुपये रखता है। ये दुकानदार उस वस्तु के अंकित मूल्य पर दस परसेंट की छूट देने के बाद बीस परसेंट का लाभ कमाता है। यदि वो इसे अंकित मूल्य से सौ रुपये कम में बेचता तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होता। आइए सॉल्व करते हैं। चार हज़ार रुपये उसने रखा है क्या अंकित मूल्य। अब कह रहा दस परसेंट की छूट दिया, यानी दस परसेंट की छूट दिया तो नब्बे परसेंट पे बेचा, नब्बे परसेंट पे बेचा, परसेंट लगा हटा तो नीचे सौ आ गया। अब कह रहा है बीस परसेंट का फिर भी उसका लाभ है, यानी फिर भी ये वस्तु जो है एक सौ बीस परसेंट के बराबर है, तो नीचे एक सौ बीस कर देंगे, जिससे हमारा क्या है कॉस्ट प्राइस निकल आएगा। सबसे पहले हम कॉस्ट प्राइस निकाल लेंगे, यानी लागत मूल्य, कितनी उस वस्तु की लागत मूल्य है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा लागत मूल्य निकल आएगा। तो ये डबल जीरो से ये डबल जीरो ये वाला कट जाएगा, यानी सौ से सौ कट जाएगा, और ये कट जाएगा जीरो से जीरो, और ये तीन से कट जाएगा, तीन बार जाएगा, तीन चौके बारह, चार बार गया, और ये चार से ये चार कट जाएगा, तो ये सीधे तीन हज़ार आ गया आपका। तीन हज़ार आ गया क्या कॉस्ट प्राइस, यानी लागत मूल्य। अब ये लागत मूल्य है, कह रहा है यदि वो इसे अंकित मूल्य से सौ रुपये कम में बेचता तो अंकित मूल्य चार हज़ार रुपये है और सौ रुपये कम में बेचता तो कितने बेचता, उनतालीस सौ रुपये का, यानी चार तीन हज़ार नौ सौ का। तो लाभ प्रतिशत कितना होता, तो लाभ उसका कितना होता, नौ सौ रुपये होता, क्योंकि ये कॉस्ट प्राइस है और ये उनतालीस सौ का बेच रहा तीन हज़ार का खरीद के, तो नौ सौ रुपये का लाभ होता। और ऊपर लिख देंगे नौ सौ का लाभ, क्योंकि लाभ प्रतिशत निकालना है तो लाभ बटे कॉस्ट प्राइस रखेंगे। कॉस्ट प्राइस कितना है तीन हज़ार और इंटू हंड्रेड कर देंगे, फिर हमारा लाभ प्रतिशत निकल आएगा। तो ये डबल जीरो से ये डबल जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो ये कट गया, और ये थ्री थ्री जा नाइन हो गया, तो ये तीस परसेंट आएगा, तीन दहम तीस परसेंट, तो तीस प्रतिशत उसका लाभ होता। तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है, ए और बी की आयु का गुणनफल पैंसठ है और उनका कुल योग अट्ठारह है, उनकी आयु में क्या अंतर है। अब देखिए क्वेश्चन है जो बेसिक से भी लगा सकते हैं और ऐसे भी लग जाएगा, तो पहले बेसिक से बताते हैं। ए और बी, ए गुणे बी बराबर पैंसठ है, यानी उसका गुणनफल कह रहा है ये पैंसठ है, और उनका कुल योग जो है अट्ठारह है, यानी ए प्लस बी बराबर जो है अट्ठारह है।
अब देखिए इसको अगर तोड़ेंगे हम पैंसठ को दो पार्ट में तो तेरह गुणे पाँच हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, और तेरह पचे पैंसठ होता है, और तेरह पाँच को जोड़ोगे तो अट्ठारह हो जाएगा, यानी तेरह और पाँच उन दोनों के आयु में जो है तेरह और पाँच, एक की आयु तेरह होगी, एक की पाँच होगी, तभी तो इसको जोड़ेंगे तो अट्ठारह हो जाएगा और इसको गुणा करेंगे तो पैंसठ हो जाएगा। और इसके बीच का अंतर पूछा है, उनकी आयु के बीच का अंतर, तो तेरह में से पाँच घटाएंगे तो आठ आएगा, तो आठ आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसको लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे यहाँ से आप गुणनखंड करके निकाल सकते हैं, काफ़ी इजी तरीके से लग जाएगा। तो जो क्वेश्चन हमको जिस तरीके से लग जाए उस तरीके से लगाना चाहिए, कोई उसके लिए स्पेसिफिक मेथड नहीं है, क्योंकि हमको एग्ज़ाम क्लियर करना है। थर्ड क्वेश्चन है, एक्स और वाई की आयु छः अनुपात पाँच के अनुपात में है और उसकी कुल उम्र चौवालीस वर्ष है, आठ वर्ष बाद उसकी आयु का अनुपात क्या होगा। अब देखिए यहाँ एक्स और वाई दिया हुआ है और उनकी आयु का अनुपात दिया हुआ है पाँच अनुपात छः और उनकी कुल उम्र जो है चौवालीस वर्ष है, कुल उम्र जो है चौवालीस वर्ष है। तो इस पाँच और छः को हम गुणा कर जोड़ेंगे तो छः पाँच ग्यारह होगा और ग्यारह चौके चौवालीस होता है, यानी चार गुना बढ़ेगा ये। तो ये चार गुना बढ़ेगा तो पाँच चौके बीस वर्ष हो जाएगा, ये चार गुना तो छः चौक चौबीस वर्ष हो जाएगा। अब आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात पूछ रहा है तो इसी में हम आठ वर्ष जोड़ देंगे, तो ये बीस आठ अट्ठाईस वर्ष हो गया और ये हो जाएगा चौबीस, और ये इसमें भी आठ जोड़ देंगे, चौबीस और आठ बत्तीस। अब इसका हम निकाल लेंगे अनुपात, काट देंगे इसको, सात से आ, सात चार से कट जाएगा, चार सते अट्ठाईस, ये चार आठ बत्तीस, सात अनुपात आठ आपका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सात अनुपात आठ। फोर्थ क्वेश्चन है, किसी प्रवेश परीक्षा में अर्हता प्राप्त करने के लिए अधिकतम 600 में से 522 अंकों की आवश्यकता होती है, प्रतिशत में कट ऑफ क्या है। देखिए इजी इजी क्वेश्चन है, इसी तरीके से आते भी हैं यूपी पुलिस के एग्जाम में। तो किसी प्रवेश परीक्षा में जो है पास होने के लिए अधिकतम 600 में से आपको 522 अंक प्राप्त करने हैं, तो प्रतिशत कट ऑफ क्या होगी आपकी, यानी 522 अंक जो है कितने प्रतिशत के बराबर होगा। तो आपको 522 ऊपर लिख लेना है और 600 जो पूर्णांक वो नीचे लिखिए और 100 से कर दीजिए इसका मल्टीप्लाई, तो प्रतिशत आपका निकल आएगा। तो ये डबल जीरो से डबल जीरो आपका कट जाएगा और ये छः से कट जाएगा, छः अठे अड़तालीस, चार बावन बयालीस हो जाएगा, छः सत्ते बयालीस आपका सत्तासी प्रतिशत आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सत्तासी प्रतिशत।
फिफ्थ क्वेश्चन है, अट्ठाईस सौ रुपये के मूलधन पर दो वर्षों में बारह प्रतिशत की वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, रुपए में पूछा है। और देखिए अट्ठाईस सौ रुपये है टोटल आपका और दो वर्ष के लिए पूछ रहा है, बारह परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज लग रहा है वार्षिक। अब देखिए चक्रवृद्धि ब्याज लगाने का फार्मूला होता है P plus one P equal to one plus R upon hundred का पावर एन। तो उसको अगर हम लगाएंगे तो भी सॉल्व होगा, लेकिन थोड़ा सा कैलकुलेटिव होता है। इसके लिए एक ट्री मेथड होता है चक्रवृद्धि ब्याज लगाने के लिए, निकालने के लिए। ट्री मेथड क्या होता है अभी हम यहाँ लगा के बताते हैं। देखिए इसमें क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज में जो ब्याज मिलता है उस पर भी ब्याज लगता है। तो सबसे पहले जो है दो वर्ष के लिए पूछा है यहाँ और बारह प्रतिशत, तो इसका बारह प्रतिशत कितना होगा अट्ठाईस सौ का, तो अट्ठाईस सौ गुणे बारह बटे सौ करेंगे तो उसका हमें बारह प्रतिशत निकल आएगा। ऐसे यहाँ सॉल्व कर लेते हैं, अट्ठाईस सौ गुणे बारह बटे सौ, ये डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा, ये बारह अट्ठे छियानवे हो जाएगा और ये बारह नौ चौबीस और नौ तैंतीस, यहाँ पे तीन सौ छत्तीस रुपये जो है ब्याज मिलेगा एक वर्ष का। यहाँ से कैलकुलेट करके निकाले तो तीन सौ छत्तीस रुपये एक वर्ष में ब्याज मिलेगा पहले वर्ष, और इस पे अट्ठाईस सौ पे, और दूसरे वर्ष भी तीन सौ छत्तीस रुपये ब्याज मिलेगा बारह परसेंट, लेकिन दूसरे वर्ष क्या है इस पे भी ब्याज मिलेगा बारह प्रतिशत आपका, इस पे भी बारह प्रतिशत ब्याज मिलेगा। तो ये पहले इन दोनों को जोड़ देंगे और इस पे भी हम बारह प्रतिशत ब्याज निकाल लेंगे, तीन सौ छत्तीस गुणे बारह बटे सौ कर देंगे तो ये पॉइंट के बाद दो यहाँ पॉइंट लग जाएगा पीछे से दो बाद, और बारह छः के बहत्तर यानी दो आएगा लास्ट में। तो हम पूरा सॉल्व करें या ना सॉल्व करें यहीं से हमको पता चल जाएगा, क्योंकि ऑप्शन में एक ही ऑप्शन है दो वाला, यूनिट डिजिट देखिए तो ये सही आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पे कई ऑप्शन होते तो हम इसको सॉल्व करते। यहाँ से हम इसको जोड़ लेंगे पहले, छः छः बारह हो जाएगा, ये तीन तीन छः एक सात हो जाएगा, तीन तीन छः हो जाएगा, छः सौ बहत्तर हो गया। और इसको हम बारह छः के बहत्तर, सात बारह तीन छत्तीस और सात तैंतालीस का तीन लिख देंगे, यहाँ पे चार कैरी करेंगे, बारह तीन छत्तीस और चार चालीस हो जाएगा, और ये दो अंक के बाद दशमलव यानी चालीस पॉइंट बत्तीस आपका इसमें फिर ऐड कर देंगे, चालीस पॉइंट बत्तीस। तो बत्तीस देखिए आपका लास्ट का मिल गया, ये दो मिल गया और ये सात चार ग्यारह मिल गया, छः एक सात यानी सात सौ बारह पॉइंट बत्तीस सही आंसर आपका आ रहा है। तो इस तरीके से इसको हम लगा सकते हैं। आ, समझने का आसान तरीका समझ लीजिए, हो सकता है ना समझ में आया हो। जैसे हम यहाँ पे सौ रुपये मान लेते हैं या एक हज़ार रुपये मान लेते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, मान लीजिए एक हज़ार रुपये था ये मूलधन, तो एक हज़ार रुपये था और दस परसेंट ब्याज था, दस परसेंट था और दो वर्ष के लिए था, तो दस एक हज़ार का दस परसेंट सौ रुपये होगा। पहले वर्ष सौ रुपये ब्याज मिलेगा, दूसरे वर्ष भी सौ रुपये ब्याज मिलेगा, और इस सौ रुपये पर भी दूसरे वर्ष जो है, पहले वर्ष तो ये मिला, दूसरे वर्ष ये मिला सौ रुपया, लेकिन दूसरे वर्ष इस पे भी मिलेगा दस परसेंट, तो इसका दस परसेंट दस रुपये हो जाएगा। इस तरीके से लगता है। लेकिन अगर यहाँ मान लीजिए तीन वर्ष का पूछा होता तो तीसरे वर्ष भी सौ रुपये इस पर ब्याज मिलता, इस पे मिलता दस रुपये ब्याज हमको, इस पे भी दस रुपये ब्याज मिलता, और इस दस परसेंट पे भी हमको दस ब्याज मिलता। कितना मिल जाता, दस गुणे दस परसेंट मिलता, यानी कि एक रुपये ब्याज मिलता। तो ये तीन वर्ष का हमारा इस तरीके से निकला था। तो ये ट्री मेथड जो है थोड़ा आसान होता है लगाने में। सिक्स क्वेश्चन है, एक व्यापारी के पास एक जो है बारह क्विंटल गेहूं था, उसने इसका एक हिस्सा तेरह परसेंट लाभ पर और बाकी तेईस परसेंट लाभ पर बेचा, जिससे उस, आ, उस उन्होंने कुल सत्रह परसेंट का लाभ कमाया। तेईस परसेंट लाभ पर उसने कितना गेहूं बेचा था। देखिए ये एलिगेशन मेथड से लग जाएगा, थोड़ा सा इजी क्वेश्चन है ये, क्योंकि लगाएंगे तो उस तरीके से बेसिक मेथड से टफ लगेगा, लेकिन यहाँ इस एलिगेशन मेथड से थोड़ा आसान पड़ जाएगा। उन्होंने इसको जो है एक परसेंट जो है तेरह परसेंट लाभ पर बेचा है इसको एक हिस्सा, और बाकी जो है तेईस परसेंट लाभ पर बेचा है। एक पे तेरह परसेंट मिला है, एक पे तेईस परसेंट मिला है, जिससे उससे टोटल जो है सत्रह परसेंट का लाभ हुआ। इस तरीके से लिखेंगे जैसे हम लिख रहे हैं। अब इसके बीच में अंतर देखिए, तेरह चार सत्रह होता तो यहाँ चार लिख लीजिए, और तेईस और सत्रह के बीच में कितना अंतर होगा, सत्रह तीन बीस तीन तेईस छः, यहाँ पे ये छः लिख लेंगे, ऐसे क्रॉस में लिखेंगे ये, और ये छः और चार का हमारा रेशियो निकल आया। अब यहाँ कितना कितना क्विंटल गेहूँ था, बारह क्विंटल था, तो एक जो है बारह क्विंटल यहाँ लिख लेंगे बारह। अब कह रहा है क्वेश्चन की जो है तेईस परसेंट लाभ पर बेचा, जिसे उसने कुल सत्रह तेईस परसेंट लाभ पर उसे कितना गेहूं बेचा। देखिए तेईस परसेंट वाला हमारा ये है, तेईस परसेंट वाला कहाँ गया क्वेश्चन, तेईस परसेंट वाला ये है चार।
अब यहाँ पे देखिए तेईस परसेंट वाला ये है चार, तो इसको बारह गुणे चार कर देंगे और टोटल इसको जोड़ देंगे, छः और चार दस हो जाएगा, तो बारह चौके अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस हो गया और दस से डिवाइड कर देंगे। अब देखिए ये क्विंटल में है तो एक क्विंटल में सौ किलो होता है, तो यहाँ सौ कर देंगे और ये दस से कट जाएगा तो चार सौ अस्सी हो जाएगा, चार सौ अस्सी किलो। उम्मीद कर रहा हूँ समझ में आया होगा ये क्वेश्चन। थोड़ा एक बार फिर से बता देता हूँ क्योंकि काफ़ी इसमें वो हो गया है। यहाँ पे देखिए तेरह परसेंट लाभ था और ये तेईस परसेंट लाभ था और ये टोटल लाभ मिल रहा है सत्रह परसेंट का। तो इस तरीके क्वेश्चन है, तो यहाँ से <coughs> एलिगेशन लगा दीजिए इसे, तो ये हो जाएगा छः और ये हो जाएगा चार, और ये छः चार दस जो ऊपर ये दस जो है दस से डिवाइड कर देंगे और चार जो है इसका निकला है, पूछा है तेईस परसेंट वाला, तो तेईस के नीचे चार है तो चार से इसको जो है मल्टीप्लाई कर देंगे। टोटल जो हमारा दिया हुआ है बारह क्विंटल। इस तरीके से आपका आंसर आ जाएगा। सेवेंथ क्वेश्चन है, यदि एक संख्या का पंद्रह परसेंट उसी संख्या के नौ परसेंट से तैंतीस अधिक है तो वह संख्या कौन सी है। <clears throat> मान लीजिए एक संख्या कोई है सौ है, तो उसका पंद्रह परसेंट जो है और उसी संख्या का नौ परसेंट, तो यानी संख्या सेम है तब तो हमारा पंद्रह परसेंट और नौ परसेंट के बीच का जो अंतर होगा वही इसके बराबर होगा। तो पंद्रह और नौ के बीच कितना अंतर आ रहा है, नौ छः पंद्रह, यानी छः परसेंट बराबर है, छः परसेंट बराबर तैंतीस है, तो <coughs> तैंतीस बटे छः कर देंगे इंटू हंड्रेड कर देंगे, तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। छः पंचे तीस और फिर छः पंचे तीस और ये डबल जीरो एक जीरो कट जाएगा क्योंकि पॉइंट लगा है, पाँच सौ पचास आपका आंसर आ जाएगा। ये थोड़ा समझने वाला चीज़ है। जैसे मान लीजिए संख्या सेम है तो पंद्रह परसेंट नौ परसेंट के बीच के अंतर जो है वही छः परसेंट बराबर हो जाएगा तैंतीस के, तो छः परसेंट बराबर तैंतीस के हो जाएगा, तो सौ परसेंट बराबर क्या होगा, पचपन सौ हो जाएगा। यानी छः परसेंट बराबर तैंतीस सौ, तो सौ परसेंट बराबर तैंतीस बटे छः गुणे सौ, और इसी को सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर पाँच सौ पचास आ जाएगा। एर्थ क्वेश्चन है, छः पॉइंट बीस रुपये प्रति किलो वाले चावल और सेवन पॉइंट टू जीरो रुपये प्रति किलो वाले चावल को किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिश्रण छः पॉइंट फाइव जीरो हो जाए। अब देखिए मिक्सचर एलिगेशन का भी क्वेश्चन है, थोड़ा सा आसान है, इसको उसी तरीके से लिखेंगे। छः पॉइंट बीस रुपये का एक चावल है, दूसरा सेवन पॉइंट बीस रुपये का है, अब इसको मिला करके छः पॉइंट पचास रुपये में बनाना है, तो किस अनुपात में बने, तो इसमें भी एलिगेशन लगा दीजिए और ऐसे गुणा करके तिर्यक। अब छः पॉइंट बीस और छः पॉइंट पचास है, तो जो बड़ा होगा उसमें से छोटे वाले घटा दीजिए, कोई वो नहीं है। अब ये बड़ा है पचास और ये तो पॉइंट तीस यहाँ पे हमारा बच गया, और ये जीरो हो जाएगा, और ये बारह में पाँच के सात हो जाएगा, और ये पॉइंट सत्तर हो गया आपका, और पॉइंट तीस हो गया। पॉइंट दोनों का हटा दीजिए और ये हटा दीजिए जीरो, तो सेवन अनुपात थ्री आपका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सेवन अनुपात थ्री। नाइन्थ क्वेश्चन है, किस प्रतिवर्ष वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कोई धन आठ वर्ष में दोगुना हो जाएगा? देखिए ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। आठ वर्ष में दोगुना धन होने को पूछ रहा है। मान लीजिए कोई धन सौ रुपये है और वो दोगुना कब हो जाएगा? जब वो दो सौ रुपये हो जाएगा, यानी सौ रुपये उस पर ब्याज मिलेगा। सौ रुपये क्या मिलेगा? ब्याज उस पर, तभी तो दोगुना होगा। तो सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला होता है, सिंपल इंटरेस्ट बराबर P R T upon hundred, जहाँ पी क्या होता है? प्रिंसिपल अमाउंट यानी मुख्य जो धनराशि होती है, आर रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, टी समय होता है, और हंड्रेड तो उसका, और ये साधारण ब्याज। तो अब यहाँ क्या कह रहा है, किस प्रतिवर्ष वार्षिक साधारण ब्याज की दर से यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछ रहा है, कोई धन आठ वर्ष में दुगना हो जाएगा। समय दिया है और आठ वर्ष में दुगना हो जाएगा, तो धन हम मान लिए सौ रुपये था, तो सौ रुपये उस पर ब्याज मिला तभी तो दुगना हुआ, तो यानी सौ रुपये हमको ब्याज मिल रहा है, तो सिंपल इंटरेस्ट यहाँ कर देंगे सौ, सिंपल इंटरेस्ट की जगह बराबर लगाएंगे, पी के जगह करेंगे सौ रुपया, क्योंकि सौ रुपये हमारे धनराशि मानी है, यहाँ सौ रुपये कर देंगे। इंटू रेट ऑफ इंटरेस्ट हमको निकालना है और टाइम आठ वर्ष लिखा है, आठ वर्ष में हो जाना चाहिए, अपान हंड्रेड कर देंगे हम। अब देखिए ये कट जाएगा आपका, चाहे जो काट लीजिए, इसको इसको काट दीजिए, इसको इसको काट दीजिए। अब ये आर इज इक्वल टू हो जाएगा, ये कट जाएगा, आठ से सौ कटेगा तो साढ़े बारह परसेंट आएगा, आठ एक कम आठ, दो बीस हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, चार बीस चालीस हो जाएगा, और यह सीधे आप एक बटा दो लिख दीजिए, साढ़े बारह परसेंट कुल मिला के आपका आंसर आ गया, ऑप्शन नंबर बी। आर बराबर आया था आपका यहाँ हंड्रेड अपान एट। तो ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है। टेंथ क्वेश्चन है, एक ट्रेन अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अपनी यात्रा दस घंटों में पूर्ण करती है। यदि इतनी ही दूरी आठ घंटों में तय करनी हो तो ट्रेन की गति क्या होगी? ये भी अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा इजी ही क्वेश्चन है। अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटे जो है उसकी चाल है और दस घंटे में अपनी यात्रा पूरी करती तो टोटल दूरी कितना तय करती है? देखिए चाल है अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा और दस घंटा उसे लगा तो पूरा चार सौ अस्सी किलोमीटर उसने तय की यात्रा। अब इतनी ही दूरी को वो आठ घंटों में तय करे तो जो है ट्रेन की गति क्या होगी? तो आठ से हम डिवाइड कर देंगे तो आठ छः अड़तालीस हो जाएगा आपका, छः दहम साठ हो जाएगा आंसर, साठ किलोमीटर प्रति घंटा। अब ट्रेन की गति पूछा था, एक बार फिर से समझ लीजिए। ट्रेन की गति मतलब चाल बराबर दूरी बटा समय, तो यहाँ से हम दूरी निकाल लिए, कितनी दूरी तय किया, अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा चला और दस घंटे यात्रा किया, तो अड़तालीस घंटे में दस से गुणा कर देंगे तो टोटल दूरी निकल आया अड़तालीस गुणे दस, और समय कितना लगना है उसको आठ घंटे में वही दूरी तय करना है, तो आठ से हम डिवाइड कर दिए तो हमारा चाल निकल आया नया साठ किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये टेन मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट हैं जो यूपी कांस्टेबल के हिसाब से लिए गए हैं क्वेश्चन। तो इसको देखिए जो है अच्छे से समझिए, अगर समझ में ना आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें, और इसके साथ ही अगला सेट आपको अगले दिन प्रोवाइड कराएंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।